Brilliant knowledge के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्वेश्चन क्या है, आइए इसको समझ लेते हैं। देखिए प्रश्न है, बिहार के कृषि आधारित किसी एक उद्योग के विकास एवं वितरण पर प्रकाश डालें। या ध्यान से समझिएगा, बिहार में कृषि आधारित बहुत से उद्योग है। क्या आधारित? कृषि आधारित। उनमें से किसी एक उद्योग के विकास के बारे में कि वो कैसे कैसे तरक्की किया और वितरण के बारे में, ऐसे उद्योग कौन सा जिला में, कौन सा स्थान में ज़्यादा मिलता है, कम मिलता है, इस बारे में हमें उत्तर में बताना है। तो उत्तर में जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये कृषि आधारित उद्योग आखिर होता क्या है। देखिए, उद्योग का मतलब होता है कल कारखाने, और ऐसा कल कारखाने जो कृषि पर आधारित हो, डिपेंड हो, उसे कृषि आधारित उद्योग बोलेंगे। अब कौन से उद्योग कृषि यानी खेती पर डिपेंड रहता है? जैसे मान के चलो बिस्किट बनाना है, बिस्किट क्या बनाना है? बिस्किट। तो बिस्किट किससे बनेगा? आटा से बनेगा, यानी गेहूं से बनेगा। तो गेहूं हमें कहां से मिलता है? कृषि से मिलता है, खेती से मिलता है ना। उसी तरह चिप्स वगैरह आलू से बनता है, तो आलू फिर किससे प्राप्त होता है? खेती से। तो चिप्स बनाने वाला, बिस्किट बनाने वाला, ये उद्योग कहीं ना कहीं कृषि पर आधारित है। कृषि के माध्यम से गेहूं होगा, आलू होगा, तभी ये उद्योग चलेगा। तो ऐसे जो उद्योग है, इनमें से किसी एक उद्योग के बारे में आपको बताना है। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम लोग कौन सा कृषि आधारित बात करेंगे? चीनी उद्योग के बारे में। तो देखिए आगे यहाँ पे क्या कि 20वीं सदी के मध्य तक भारत में चीनी उद्योग के क्षेत्र में बिहार का स्थान महत्वपूर्ण था। यानी पूरे भारतवर्ष में, पूरे देश में चीनी उद्योग की यदि बात करें तो हमारा राज्य बिहार का महत्वपूर्ण स्थान था। यानी यहाँ काफ़ी मात्रा में चीनी का उत्पादन होता था। कब तक? 20वीं सदी के मध्य तक। 20वीं सदी का मध्य होता है लगभग 1950 ईस्वी तक। तो आगे देखिए आप, किंतु लेकिन 1960 के बाद, कब? 1960 के बाद इस उद्योग में, मतलब चीनी उद्योग में ह्रास होने लगा, मतलब कमी होने लगा। ह्रास का मतलब कमी होना। आगे देखिए, लेकिन हाल के कुछ वर्षों में, हाल के कुछ सालों में इसमें सुधार होने लगा है। मतलब चीनी उद्योग में सुधार होने लगा है। सुधार का मतलब इसमें थोड़ा सा अच्छा होने लगा है, चीनी उत्पादन बढ़ने लगा है।
पूर्व में मतलब पहले यहाँ चीनी की मिलों की संख्या 29 थी, लेकिन 2006-07 में इसकी संख्या घटकर मात्र 9 रह गई है। यानी समझिए कि 2006-07 तक 9 रह गई है चीनी मिल घट करके, लेकिन इससे पहले पूर्व में 29 चीनी मिल था यहाँ पे। आगे देखेंगे हम फिर, बिहार राज्य चीनी निगम के बंद पड़े 15 चीनी मिलों एवं 2 निर्माणाधीन इकाइयों को पुनः जीवित करने की योजना है। यानी समझिए, बिहार राज्य चीनी निगम के अंतर्गत बंद पड़े 15 चीनी मिलों को जीवित करेगा, मतलब उसको दोबारा स्टार्ट करेगा, उसमें चीनी का उत्पादन करेगा। और 2 निर्माणाधीन इकाई, 2 चीनी मिल निर्माण हो रहा है, 2 चीनी मिल को बनाया जा रहा है, इसको भी जीवित करेगा, यानी इसमें भी चीनी का उत्पादन करेगा। चीनी मिल का मतलब चीनी का फैक्ट्री समझ सकते हैं आप। आगे देखिए, बिहार में चीनी की अधिकतर मिलें। अब चीनी का विकास के बारे में तो देख लिए, अब इसी क्वेश्चन का जो दूसरा भाग है कि चीनी के वितरण के बारे में बताना है कि कहाँ कहाँ चीनी मिलें पाया जाता है, उसको देखिए। बिहार में चीनी की अधिकतर मिलें उत्तरी पश्चिम क्षेत्र में स्थित, उत्तरी पश्चिम क्षेत्र यानी पूरे बिहार का जो उत्तर साइड और पश्चिम साइड वाला जो कोना है उस क्षेत्र में पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीवान, गोपाल और सारण जिले में केंद्रित है। इन जिलों में चीनी मिलें अधिक है, अधिक चीनी का उत्पादन किया जाता है, क्योंकि इस क्षेत्र में गन्ना उत्पादन के लिए अत्यंत ही अनुकूल परिस्थितियां मौजूद हैं। क्यों इस क्षेत्र में चीनी की अधिक मिलें हैं? क्योंकि यहाँ गन्ना का उत्पादन अधिक होता है और गन्ना का उत्पादन करने के लिए जो जो परिस्थिति है वो वहाँ मौजूद है। गन्ना का उत्पादन अधिक होगा तो वहाँ चीनी मिल अधिक है और चीनी का उत्पादन अधिक होता है। आगे देखिए, इसके अतिरिक्त कुछ चीनी मिलें बिहार के अन्य क्षेत्र में भी मौजूद हैं। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आई होगी। धन्यवाद।